Hello everyone, जैसे कि आप थमदल देखर समझी गया होगे, ये vlog किससे related है, लेकिन मैं फिल भी आपको बताऊंगी, जरूर बताऊंगी, ता ये चलते हैं आप देख सकते हैं, मैं इस वक्त हूँ बिष्टोपूर में, जमशेदपूर में है ये बिष्टोपूर और आज मैं आपको बिष्टोपूर के इस प्लेस पे लेके जा रही हूँ, आप सामने देख सकते हैं, बिष्टोपूर पब्लिक स्क्वाइर एक प्लेस है, जो जमशेदपूर के बिष्टोपूर में है और आज मैं आपको बास्किन रॉबिंस आईस्क्रीम का रिव्यू देने वाली हूँ, जो आप सामने देख सकते हैं, हमें पहुशना है उस जगा तर अबरे वेल्कम बैक टो मैं चैनल लुपूर सिंग व्लॉग, तो आज मैं आपको देख आई हैं विष्टोपूर पब्लिक स्क्वाइर में, आज मैं यहाँ पर करने वाली हूँ, यहाँ का आईस्ख्रीम और आप देख सकते हैं, बास्किन रॉबिंस की आईस्क्रीम, आज मैं ट्राई काउंटर पे आप सामने देख सकते हैं कुछ निए जिसमें से आपफुट के लिए फ्लेवर सेलेक्ट कर सकते हो हमने सोचा कि इसमें से हम किटकेट कैरेमल कॉन ट्राय करेंगे किटकेट कैरेमल कौन कुछ इस तरह का दिखता है, आपको कॉन की अलग से पेमेंट करने पड़े हैं एक मthere Moon define allows you to include this head between lower shots डाइच ता लिचा करना खर त्ला है आपपड़ कोन को सादे 법 चीन होगत शचलोड राफल दा है जिसकी प्राइच कर सकते हैं तो दो स्मॉल प्राइच पसिर शॉप बाहन लिका प्राइच सादे मेरा फॉन मेरी हाथों में आप देख सकते हैं। काफी जादा यंग डिलिशियस प्लेवर से भरा धिकराएगे। बाशिक इण रॉबिंस की आई च्रिम टेस्ट करती है। और ये काफी जादा टेस्टी थी। बहुत अच्छा पारका जाता है। काफी ज़धा कॉलिटी अच्छी थी, टेस्ट अच्छा था, अश्वेता अपको अच्छा लगा, पर्फेक्ट तो बहुत अच्छा था इनका और काफी ज़धा डिलिशियस टी और मैं हमेशा भी हाने वादी हूँ, यहां की आइस्ट्रिम ट्राइ करने के लिए और आप यहां आए और यहां पब्लिक स्क्वाइर पे इंजॉय करें और बैठ है और यहां का फील है यहां के इंवर्में का अब ने सुना अश्वेता ने क्या कहा कि अगर आप दिश्टो पर शॉपिंग करने आए है तो यहां बैठ करके थोड़ी दिर चील कर सकते हैं जैसे कि हम अभी कर रहे है और गर्मी तो काफी जादा है गाइस तेसलिए कि हम तो सोचें की चलो आइस्क्रीम ट्राइ करते हैं यहां की काफी जादा फेमस है और आप जानते ही तो मैंने सोचा कि किटकेट कैरमल आइस्क्रीम कोन ट्राइ किया जाए तो आज हमने वही ट्राइब किया है जो आप देखे लिया है ताही अब चलते हैं घर की तरफ या फिर आप देखते हैं आगे कुछ अगर मिल जाए तो मैं आपसे जलू शेर करोंगी न साक्ची चलते हैं अब आप देख सकते हैं यह विश्चपूर का गुल शकर हम चाह रहे हैं साक्ची की ओर मैंने अभी सोचा कि क्यों ना आपको जम्शेदपूर के सुइट्स भी दिखा दिये जाए कि यहां की मिठाईया कैसी होती है यहां की मिठाईया दिख्की कैसी है जो जम्शेदपूर से नहीं है तो क्या आप देखना चाते हैं मिठाईया की कैसी होती है तो यह चलते हैं यह है साक्ची का 56 भोग तो आए चलके देखते हैं जम्शेदपूर के सुइट्स कैसे हैं तो यह देहें आपके सामने जम्शेदपूर के बहुत जादा टेस्टी आप सोच में पढ़ जाओगी कि आपको खाना कौन सा है क्यों है ना हमारे जमशोतिर की स्वीट्स काफी ज्यादा डिलिशियस यम देखते ही आपको मन में हो जाएगी कि मैं बस अब एक उठाके खाई लो और क्या खाऊ समझ कोई ना आए ये सारे ही इतने ज्यादा डिलिश बपक्योच में यूद क्युक्झा है बाही है।